Hello दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज का जो टॉपिक है Variable Auto transformer, इसका कनेक्शन कैसे होता है और ये किस चीज़ में यूज़ होता है ये आपको बताएंगे, तो देखते रहिए वीडियो को। तो आप देख सकते हैं जो इसका नेम प्लेट दिया हुआ है, ठीक है। देखिए इनपुट जो है 240 वोल्टेज एट AC, output आपको मिलेगा एट AE, ठीक है, 240 मिलेगा। और आप AD में कनेक्शन करोगी तो AE से आपको आउटपुट मिलेगा। तो देख सकते हैं इसमें जो टर्मिनल है A E C D और यहाँ पे है B, एक टर्मिनल था तो ये टूट गया है, ठीक है। तो इसका ज़रूरत हमें नहीं है। अभी देख सकते हैं जो इसका कार्बन होल्डर दिया हुआ है, देख सकते हैं, ठीक है। और ये जो है जहाँ से पावर कलेक्ट होगा ये उसका बेस है। और यहाँ पे देख सकते हैं एक लूप लगाया हुआ है, आपको दिखाएंगे ठीक से। तो देखिए ये बढ़िया से सोल्डरिंग करके यहाँ से एक टैपिंग लिया हुआ है, ठीक है दोस्तों। तो चलिए आपको इसके कनेक्शन कैसे होगा ये सारे चीज़ आपको दिखाएंगे, तो वीडियो को देखते रहिए। देखिए ये नॉब मिलेगा यहाँ पे, इसमें नॉब लग जाएगा ताकि आपको वोल्टेज कम ज़्यादा कर सकते हो, तो ठीक है। तो दोस्तों अभी आपको कनेक्शन करके दिखाएंगे, जैसे नेम प्लेट में दिया है वैसे ही इसको कनेक्शन करना है। तो मैं अभी कनेक्शन करूँगी AC और AE। तो मेरा A common है इसलिए मैं C में फेज डालूँगा, ठीक है। तो मैंने C में फेज डाल दिया और A जो है इसमें न्यूट्रल दूंगा और कॉमन भी होगा, ठीक है। देखिए मैंने दोनों तार को एक साथ इसमें लगाएंगे। तो देखिए मैंने A terminal में ये दोनों तार को एक साथ लगा दिया, ठीक है। और जो आउटपुट है E से लूँगा। तो दोस्तों मेरे चैनल में जो नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पास में जो बेल का आइकॉन दिख रहा है उसको ऑन कर लीजिए, ताकि मैं जैसे नए वीडियो यूट्यूब पर अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए, ठीक है दोस्तों। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखिए, तब भी आपको पूरा समझ में आएगी, और स्किप मत कीजिए, स्किप करोगी तो मिस कर जाऊंगी।
तो देखिए मैंने जो आउटपुट था वो ई से लेंगे, तो ई टर्मिनल में इसको लगा देंगे। तो चलिए एक बार दिखा देते हैं। नेम प्लेट में जैसे दिखाया है वैसे ही इसको कनेक्शन करना है। ए सी जैसे देखिए ए सी में इनपुट देना है, आउटपुट ए ई से। ए मेरा कॉमन है और ई से आउटपुट लिया है, ठीक है। तो अभी मुझे चाहिए एक मल्टीमीटर जो मैंने ले लिया है। अभी इसको AC 750 voltage में देंगे, ठीक है। तो सिलेक्शन कर लिया है मैंने। अभी क्या करेंगे, इसको कॉर्ड निकाल लेंगे और जो आउटपुट है वो डायरेक्ट मीटर में ऐसे लगा देंगे, ठीक है दोस्तों। ये ध्यान में रखिए, आपको जो कॉमन है और वोल्टेज जो दिखाएगा उसमें ही डालना है, गलती मत कर दीजिएगा। तो चलिए अभी इसमें लाइन देंगे और आपको दिखाएंगे इसका वोल्टेज कैसे वेरी होता है, आप कैसे इसको कम ज़्यादा कर सकते हो। ये ज़्यादातर जो 3 फेज वोल्टेज स्टेबलाइज़र है उसमें लगता है। तो देखिए मैंने ऑन कर दिया है, लाइन भी दे दिया है, जीरो में है अभी। मैं धीरे धीरे वोल्टेज को इंक्रीज़ करूँगी। देखिए जैसे मैं धीरे धीरे क्लॉकवाइज इसको घुमा रहा हूँ तो ये वोल्टेज इंक्रीज़ हो रहा है, ठीक है दोस्तों। तो मैं इसको 220 तक लेके जाऊंगी, आप देख सकते हैं। देखिए 200 क्रॉस कर गया। आप इसको जीरो से आपका जो इनपुट वोल्टेज है जितना उतना तक आप वेरी कर सकते हो, ठीक है। देखिए 220 तक मैंने ले गया है और इसको मैंने डिस्किस भी करके दिखाऊंगी। देखिए धीरे धीरे इसका वोल्टेज नीचे आ रहा है, देख सकते हैं आप। देखिए तो दोस्तों ये जो है मैंने पहले बताया जो 3 फेज जो स्टेबलाइज़र है वो तीनों फेज में एक एक करके रहता है और ऑटो स्टेबलाइज़र भी होता है जिसमें ये जो variac है ये मोटर के साथ कनेक्ट रहता है और सर्किट के द्वारा ये ऑटोमेटिक काम करता है। तो आप देख सकते हैं ये कार्बन होल्डर कैसे घूम रहा है और पावर जो है कम ज़्यादा हो रहा है, ठीक है। तो दोस्तों वीडियो को कैसा लगा है कमेंट में ज़रूर लिखिएगा और अपने दोस्तों में वीडियो को शेयर भी कर लीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।